टीम इंडिया के बल्लेबाजी ऑलराउंडर केदार जाधव ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा कर दी है। इसकी जानकारी उन्होंने सोशल मीडिया के जरिए दी। उनतीस वर्षीय खिलाड़ी ने भारत के लिए अपना आखिरी मैच 8 फरवरी 2020 को न्यूजीलैंड के खिलाफ खेला था। चार मैचों की वनडे सीरीज में उन्होंने सिर्फ 35 रन बनाए थे। केदार जाधव ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में डेब्यू 2014 में किया था। उन्होंने श्रीलंका के खिलाफ रांची में पहला वनडे 16 नवंबर 2014 को खेला था। तिहत्तर वनडे में जाधव ने बयालीस पॉइंट दो जीरो नौ की औसत से तेरह सौ उनतीस रन बनाए। इस दौरान उन्होंने दो शतक और छह अर्धशतक लगाए। जाधव ने 27 विकेट भी अपने नाम किए। केदार जाधव की बात करें तो वह भारतीय टीम के अलावा आईपीएल में चेन्नई सुपर किंग्स के लिए लंबे समय तक खेले हैं। उन्होंने सनराइजर्स हैदराबाद का भी प्रतिनिधित्व किया। महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी में केदार जाधव ने शानदार प्रदर्शन किया। आईपीएल में पचानवे मैचों में एक सौ तैंतीस पॉइंट सत्तर के स्ट्राइक रेट से ग्यारह सौ छियानवे रन बनाए। उन्होंने चार अर्धशतकीय पारियां खेली।